ओके, स्वागत है दोस्तों एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं लिक्विडिटी के बारे में। लिक्विडिटी क्या चीज़ होती है, liquidity pool क्या है, आईसीटी के अंदर बीएसएल, एसएसएल ये क्या चीज़ें होती है, इन सभी चीज़ों के बारे में स्टेप बाय स्टेप अपन बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले ड्राइंग बोर्ड पर चलते हैं, ड्राइंग बोर्ड पर चीज़ों को समझते हैं, उसके बाद में चार्ट पे जाके कुछ एग्जाम्पल वगैरह देखेंगे। तो चलिए चलते हैं अपन ड्राइंग बोर्ड पे। ओके, तो अभी आ गए अपन ड्राइंग बोर्ड पे। यहाँ पे कुछ चीज़ों को मैंने ड्रॉ करके रखा है टाइम बचाने के लिए। तो एक एक चीज़ को अपन यहाँ पे ध्यान से समझ लेते हैं, उसके बाद में चार्ट पे जाकर कुछ एग्जाम्पल वगैरह देख लेंगे, जिससे आपको और अच्छी तरीके से चीज़ें जो होंगी वो क्लियर हो जाएंगी सर। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं what is LQ। LQ का मतलब क्या होता है, क्या मतलब होता है एलक्यू का मतलब? एलक्यू का मतलब होता है liquidity. What is liquidity? In financial market liquidity refer how to quick a asset can be bought और सोल्ड इन the market. कहने का मतलब क्या है, जैसे आप बाय करते हो किसी भी मार्केट में, चाहे आप क्रिप्टो मार्केट में ट्रेड करते हो, कमोडिटी मार्केट में ट्रेड करते हो, फॉरेक्स मार्केट में ट्रेड करते हो, या आपका इंडिया मार्केट में ट्रेड करते हो, किसी भी मार्केट में आप ट्रेड करते हो, चाहे आप ट्रेड कर रहे हो, बाय कर रहे हो, सेल कर रहे हो, अगर आपकी ट्रेड जो है वो तुरंत मार्केट में इंटर हो रही है, बाय करा तुरंत इंटर हो गई, सेल करा तुरंत इंटर हो गई, मतलब मार्केट के अंदर लिक्विडिटी है। अगर आपकी ट्रेड को इंटर होने में टाइम लग रहा है, कभी कभी आपने देखा होगा जैसे अपन ट्रेड करते हैं, बाय करते हैं, सेल करते हैं, तो थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है। फिर अपन सोचते हैं कि यार नेटवर्क इशू है, वाईफाई इशू कर रहा है, बट वहां पे होता क्या है, लिक्विडिटी मार्केट में अंदर इतनी नहीं होती है। ट्राई कर लेना, जितने आप ऑर्डर्स को बढ़ाओगे, जैसे मान लो आप 0.01 बाय कर रहे हो तुरंत इंटर हो जाएगी, फिर 0.10 बाय करो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा, मतलब मिनी सेकंड का टाइम लगेगा, मिनी सेकंड का टाइम लगेगा। फिर आप 1 स्टैंडर्ड पर जाओगे, 10 स्टैंडर्ड पर जाओगे, 100 स्टैंडर्ड पर जाओगे, जितना आप अपनी लोड को बढ़ाओगे ना उतना ज़्यादा टाइम भी लगेगा, क्योंकि क्या है, आप क्वांटिटी को बढ़ा रहे हो। जैसे मान लो आप कहीं पे बाय करते हो, आपने 100 लोट को बाय करा तो उतने सेलर्स भी होने चाहिए, बायर्स और सेलर्स दोनों होने चाहिए। जैसे बोला जाता है ना रियल लाइफ का मार्केट और ये मार्केट सेम होता है, क्यों बोलते हैं? जैसे रियल लाइफ मार्केट का एग्जांपल देते हैं, रियल लाइफ मार्केट में आप कोई चीज़ बाय करने जाते हो, कोई चीज़ आप बाय करने जाते हो, आपको चीज़ पसंद आती है, आप शॉपकीपर के पास में जाते हो, शॉपकीपर को बोलते हैं कि भाई ये जो चीज़ है वो कितने की है, मुझे खरीदनी है। शॉपकीपर अगर मना बोल देता है कि भाई ये जो चीज़ है वो सेल करने की नहीं है, आप खरीद पाओगे? नहीं खरीद पाओगे, क्योंकि सेलर्स नहीं है। आप बायर्स तो आप बाय करने के लिए रेडी हो, बट सेलर्स रेडी नहीं है, ट्रेड हो पाएगी? ट्रेड नहीं हो पाएगी। इसलिए बोला जाता है बायर्स और सेलर्स का दोनों का होना जरूरी है। जैसे आप यहीं पे मान लो गोल्ड में ट्रेड कर रहे हो, आप 0.01 बाय करते हो, उस वक्त तो कोई सेल कर रहा होता है, ठीक है, अगर आप सेल करोगे उस वक्त तो कोई बाय कर रहा होता है, तो दोनों का होना जरूरी है। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जितनी आप क्वांटिटी को बढ़ाओगे उतने सेलर्स भी होने चाहिए, तब जाके ट्रेड हो पाएगी सर। समझ गए सर? तो लिक्विडिटी का अगर आपको मतलब समझ में नहीं आया, दूसरे शब्दों में सिंपल शब्दों में बताता हूं। In simple word liquidity means liquidity orders, ठीक है। लिक्विडिटी का मतलब होता है ऑर्डर्स वगैरह। अब ऑर्डर्स भी अलग अलग तरह के होते हैं, पेंडिंग ऑर्डर भी होते हैं, रनिंग ऑर्डर भी होते हैं। पेंडिंग ऑर्डर का मतलब जैसे आप ट्रेड भी करते हो, आपके पास में टाइम नहीं होता, आप लिमिट लगा देते हो, बाय लिमिट लगाते हो, सेल लिमिट लगाते हो, बाय स्टॉप सेल स्टॉप लगाते हो, वो पेंडिंग ऑर्डर, ये भी आपका लिक्विडिटी के अंदर आता है। अगर आपके रनिंग ऑर्डर चल रहे हैं, रनिंग ऑर्डर का मतलब क्या है, प्रॉफिट चल रही है आपकी ट्रेड, वो भी लिक्विडिटी है। अगर आपकी ट्रेड लॉस चल रही है तब भी वो लिक्विडिटी है। अगर आपने अपनी ट्रेड में एसएल नहीं लगाया तब भी वो लिक्विडिटी है। इसके अलावा अगर आपकी ट्रेड ब्रेक इवन है, अगर आपकी ट्रेड ब्रेक इवन है तब भी वो लिक्विडिटी के अंदर ही आता है। तो लिक्विडिटी का मतलब है ऑर्डर्स वगैरह।
समझ गए पूरा लिक्विडिटी का मतलब क्या है सर? सिर्फ और सिर्फ अपने ऑर्डर्स वगैरह। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पे टाइप ऑफ लिक्विडिटी। लिक्विडिटी कितनी तरह की होती है? लिक्विडिटी बहुत तरह की होती है। अगर अपन यहाँ पे बात करें, अपना जो मेन फोकस है इस वीडियो के अंदर, इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं बीएसएल और एसएसएल के बारे में, ठीक है। बीएसएल का मतलब होता है buy side liquidity, SSL का मतलब होता है sell side liquidity. अब यहाँ अगर लिक्विडिटी की बात करें तो ये आपका पूरा लिक्विडिटी के अंदर आता है, ठीक है। यहाँ पे अगर अपन देखें तो सपोर्ट हो गया, ट्रेंड लाइन हो गया, सेशन लिक्विडिटी हो गया, इसके अलावा स्ट्रक्चर वगैरह हो गया, ये सारा लिक्विडिटी है। इनके बारे में भी अपन बात करेंगे, बट नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। अभी अपन यहाँ पे बीएसएल और एसएसएल के बारे में बात करने वाले हैं। नेक्स्ट जो वीडियोस होगी उसके अंदर अपन previous week high low, previous month high low, ठीक है, प्रीवियस डे हाई लो, इनके बारे में बात करेंगे। स्ट्रक्चर वगैरह, ट्रेंड लाइन वगैरह। देखो trend line, chart pattern, support stand, इनके बारे में भी बात करेंगे, बट इतना नहीं करेंगे क्योंकि ये प्राइस एक्शन के टॉपिक है, इनके बारे में बात नहीं करेंगे। अपना जो मेन फोकस है वो स्ट्रक्चर के ऊपर है, previous week, previous month, previous daily high low, session liquidity, और अपना ये भी है, ठीक है, ईआरएल और आईआरएल। ईआरएल का मतलब होता है एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी या एक्सटर्नल लिक्विडिटी। ईआरएल का मतलब होता है, सॉरी, आईआरएल का मतलब होता है इंटरनल रेंज लिक्विडिटी या इंटरनल लिक्विडिटी भी आप इसको बोल सकते हो। इनके बारे में भी बात करेंगे, बट इसको अभी अपन हटा देते हैं, अभी अपना ये टॉपिक नहीं है, आगे के जो टॉपिक होंगे उसके अंदर अपन बात करेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं बीएसएल। बीएसएल का मतलब होता है buy side liquidity, एसएल का मतलब होता है sell side liquidity. समझ गए। अब ये लिक्विडिटी किस तरह काम करती है, किस तरह स्ट्रक्चर वगैरह अपने को मैप करना है, उसके बारे में बात करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं एक स्ट्रक्चर बना लेता हूँ। अप ट्रेंड की बात करते हैं। अप ट्रेंड के अंदर यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाता हूँ, जैसे यहाँ पे आपका ये, अब यहाँ पे हो गया सर आपका एमएसबी। ये क्या आपका रियल एमएसबी है, ये आपका रियल एमएसबी है, ये आपका फेक एमएसबी है। क्यों फेक एमएसबी है? क्योंकि मार्केट ने अभी लिक्विडिटी हंट नहीं करी है। जब मार्केट नीचे की तरफ आएगा, इंड्यूसमेंट लोगों को ट्रैप करेगा, ऊपर जाके स्ट्रक्चर को ब्रेक करेगा, तो आपका एमएसबी कहलाएगा। अगर आपने मेरी स्ट्रक्चर मैपिंग वाली वीडियोस नहीं देखी है तो पहले उनको देखो, फिर इस वीडियो पर आना। जितनी भी मेरी ICT के वीडियो से कुछ 8-9 वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं, उसको आप देखो, फिर इस वीडियो पर आओ, आपको समझ में धीरे धीरे सारी चीजें आ जाएंगी सर। ओके, अब यहाँ पे आपका एमएसबी हुआ, फेक एमएसबी है। क्यों फेक एमएसबी है? क्योंकि यहाँ पे लिक्विडिटी वगैरह या इंड्यूसमेंट वगैरह नहीं हुआ है। यहाँ पे अगर अपन देखें ये ऊपर की तरफ क्या है सर, ये ऊपर की तरफ है बाइंग के ऑर्डर्स, मतलब कुछ लोग जो यहाँ पे वेट कर रहे हैं इसका ब्रेकआउट होने का। जैसे यहाँ पे मार्केट अपसाइड की तरफ जाता है, ब्रेकआउट होता है, कैंडल क्लोज होती है, लोग बाय करेंगे। कुछ लोग जॉब वगैरह करते हैं, पेंडिंग ऑर्डर लगा देते हैं, तो यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर लगे हुए हैं। क्या लगे हुए हैं sir? Pending order, buy stop लगे हुए हैं, तो इसको बोलेंगे बीएसएल। बीएसएल क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बाय साइड लिक्विडिटी, बाइंग की तरफ की लिक्विडिटी है, इसको बोलते हैं बीएसएल, बाय साइड लिक्विडिटी। कुछ लोग नीचे का ब्रेक होने का वेट कर रहे हैं, सेलिंग देख रहे हैं मार्केट के अंदर, तो कुछ लोग नीचे का वेट कर रहे हैं, तो इसको बोलेंगे SSL, sell side liquidity. Okay, मतलब कहने का मतलब क्या है, कुछ लोग वेट कर रहे हैं कि इस तरह नीचे की तरफ मार्केट आए, नीचे की तरफ आए, नीचे की तरफ कैंडल क्लोज करे, जैसे ही कैंडल क्लोज होती है लोग सेल करेंगे। कुछ लोग जॉब वगैरह करते हैं, डायरेक्ट पेंडिंग ऑर्डर लगा देते हैं मार्केट के आने से पहले। जैसे मार्केट यहाँ पे चल रहा है, लोगों ने यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर लगा दिए, ये आपका सेल साइड लिक्विडिटी। ओके, यहाँ पे सेल स्टॉप है, ये है आपके सेल स्टॉप। ओके, और यहाँ पे लगे हुए हैं सर बाय स्टॉप।
समझ गए? जो बाइंग के ऑर्डर्स हैं उसको बोलेंगे buy side liquidity, जहां पे सेलिंग के ऑर्डर्स होंगे उसको बोलेंगे sell side liquidity. Simple, समझ गए? अब जब मार्केट को मूव करना होगा, मैं यहाँ पे एक और स्ट्रक्चर बनाता हूँ, अप ट्रेंड की बात करते हैं। देखो यही स्ट्रक्चर को मैं इधर बनाता हूँ, ये आपका हो गया हायर हाई, ये आपका इस तरह हो गया। अब यहाँ पे ऑर्डर्स वगैरह पड़े हुए हैं, यहाँ पे क्या है सर, लिक्विडिटी वगैरह पड़ी हुई है। अब अगर मार्केट इस लिक्विडिटी को हंट करता है, यहाँ से मार्केट अपसाइड की तरफ लिक्विडिटी को हंट करता है, हंट करने के बाद में नीचे की तरफ कैंडल क्लोज करता है, ये तो आपका इंड्यूसमेंट हो गया। क्या हो गया? इंड्यूसमेंट हो गया। अब इंड्यूसमेंट होने के बाद में ये हाई पॉइंट कंफर्म हो गया, यहाँ पे अपन कर लेते हैं, इसको ब्लैक कर लेते हैं, ये हाई पॉइंट आपका कंफर्म हो गया। जैसे ही अपसाइड की तरफ मार्केट यहाँ से अपसाइड की तरफ जाता है, कैंडल क्लोज करेगा, ये क्या हो जाएगा, ये आपका एमएसबी हो गया। एमएसबी क्यों हुआ? क्योंकि मार्केट ने नीचे की तरफ ये जो सेल साइड की लिक्विडिटी थी उसको कलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये जो सेल स्टॉप लगे हुए थे, जिन लोगों ने यहाँ पे सेल किया था वो भी ट्रैप होगा, जो लोग बाय करेंगे वो भी ट्रैप होंगे। जरूरी नहीं है कि मार्केट अगर अपसाइड की तरफ आया तो यहाँ पे सेलर्स को ट्रैप करा, बायर्स और सेलर दोनों ट्रैप हुए होंगे वहां पे। ओके सर, यहाँ पे लोगों को ट्रैप करा, ट्रैप करने के बाद में अपसाइड की तरफ कैंडल क्लोज करी, स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ, आपका एमएसबी हो गया। अब एमएसबी हो गया, जो भी आप ट्रेड करोगे फेयर वैल्यू गैप में, ऑर्डर ब्लॉक में, मैंने अभी तक आपको ट्रेड करना नहीं बताया कि लोअर टाइम फ्रेम पे ट्रेड वगैरह कैसे करना है, कैसे देखना है। मैंने एक वीडियो के अंदर बताया है, जो अपनी एमएसएस वाली थी, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट वाली थी, उसके अंदर बताया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी आप देख लेना, स्टेप बाय स्टेप चलो समझ में आ जाएंगी चीजें। ओके, तो यहाँ पे आपका एमएसबी हो गया। एमएसबी क्यों हुआ? क्योंकि नीचे की तरफ सेलर्स के ऑर्डर्स को कलेक्ट करा, सेल साइड लिक्विडिटी को कलेक्ट करा, ऊपर की तरफ जाके स्ट्रक्चर को ब्रेक कर दिया, एमएसबी हो गया सर। समझ में आया? तो कहने का मतलब क्या है कि मार्केट जब तक लिक्विडिटी हंटर नहीं करेगा, आईसीटी के अंदर स्ट्रक्चर नहीं बनेगा सर। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा डिटेल में समझते हैं। नीचे की तरफ क्या है सर, सेलिंग के ऑर्डर, तो ये क्या हो जाएगा, sell side liquidity. अब मार्केट नीचे की तरफ आए, यहाँ पे यहां से मार्केट नीचे की तरफ आया, अब लिक्विडिटी यहाँ पे हंट करी। अगर यहाँ पे स्पाइक लग जाती है, अगर ये स्पाइक लग गई तो क्या हो गया अपना, लिक्विडिटी हंट हुई है, Liquidity sweep हुई है, इसको बोलते हैं Liquidity sweep. अगर कैंडल क्लोज हो जाती है, मार्केट नीचे की तरफ आगे कैंडल क्लोज करेगा, मतलब प्रॉपर इंड्यूसमेंट। कुछ लोग वेट करते हैं, अगर मान लो यहाँ पे स्पाइक लगती है, स्पाइक लगी, इसका मतलब क्या है सर, पूरी तरीके से लोग ट्रैप नहीं हुए। कुछ लोग वेट करते हैं कैंडल क्लोज होने का, अगर कैंडल क्लोज हो जाती है बहुत ज्यादा अच्छी बात है, अगर स्पाइक भी लग जाती है तब भी लोग तो ट्रैप हो चुके होते हैं। जिन लोगों के अंदर पेशेंस नहीं होता है वो क्या करते हैं, जैसे कैंडल रनिंग चल रही है, कैंडल यहाँ पे रनिंग चल रही है, नीचे जा रही है, लोग सेल सेल कर रहे हैं और यही कैंडल वापस अंदर क्लोज हो जाती है और मार्केट यहाँ से अपसाइड की तरफ चला जाता है। ओके, तो कैंडल अगर क्लोज हो जाती है ज्यादा अच्छा है, कैंडल क्लोज नहीं भी होती तब भी लोग ट्रैप हो जाते हैं। अगर यहाँ पे स्पाइक लग जाती है, ऊपर की तरफ जाके कैंडल क्लोज हो जाती है, तो ये भी आपका एमएसबी हो जाएगा, मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो सेल साइड की लिक्विडिटी थी वो हंट हो चुकी है सर। वैसे ही अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है, ओके, यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ आता है, ऊपर की तरफ कैंडल क्लोज करता है, ये क्या हो गया सर, आपका एमएसबी हो गया। अब एमएसबी होने के साथ में मार्केट नीचे की तरफ आता है, जो भी आपका फेयर वैल्यू गैप है आप यहाँ पे बाय करते हो, यहाँ पे आया मार्केट, आपने बाय करा और बाय करने के बाद में मार्केट यहाँ से अपसाइड की तरफ प्रॉफिट में चला गया। जैसे मान लो 20-30 पिप आपको मिल गए, मिलने के बाद में नीचे की तरफ आके कैंडल क्लोज कर देता वापस, देखो यहाँ से आ गया मार्केट नीचे के अंदर कैंडल क्लोज करता है, तो ये क्या हो जाएगा, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट हो गया। ओके, अब मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ तो इससे पहले आपको लिक्विडिटी देखनी पड़ेगी, क्या बाइंग की लिक्विडिटी को हंट किया या नहीं करा। क्या देखना है, बाइंग की लिक्विडिटी को मार्केट ने हंट किया, लोगों को ट्रैप किया नहीं करा। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट यहाँ पे आया था, आने के बाद में कैंडल क्लोज करी ऊपर की तरफ, लोगों ने यहाँ पे बाय लगाया, ठीक है, मतलब बाइंग की या जो बाइंग के ऑर्डर्स लगे होते हैं उसके अंदर ट्रैप हुए लोग। ट्रैप होने के बाद में नीचे की तरफ स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ बाइंग की। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, ये क्या है सर आपकी बाय साइड लिक्विडिटी, ये क्या है BSL, buy side liquidity. जिन लोगों ने बाय करा था वो यहाँ पे ट्रैप हुए, नीचे की तरफ स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ, बाय साइड जो लिक्विडिटी जो ट्रेडर थे वो ट्रैप हो गए। तो यहाँ पे अपन स्ट्रक्चर वगैरह कंफर्म है, आप ट्रेड वगैरह कर सकते हो। जब भी आप ट्रेड करते हो ICT के अंदर स्ट्रक्चर वगैरह आपको लिक्विडिटी देखनी है, BSL SL। जब भी मार्केट BSL की लिक्विडिटी को ऑन करेगा मार्केट के ज्यादा चांस है नीचे जाने के, जब वो नीचे की लिक्विडिटी ऑन करेगा ज्यादा चांस है ऊपर जाने के। ओके, कहने का मतलब क्या है, देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक करा, अगर मार्केट नीचे की लिक्विडिटी को हंट करता है, ऊपर स्ट्रक्चर ब्रेक करता है, तो यहाँ से मार्केट अपसाइड की तरफ जा सकता है, क्योंकि इसने नीचे की लिक्विडिटी को कलेक्ट कर लिया। वैसे अगर सेलिंग की बात करें, यहाँ पे एक मिनट मैं इसको हटा के यहाँ पे सेलिंग का बना देता हूँ, एक मिनट। यहाँ पे अगर अपन यहाँ पे देखें सेलिंग, या सेलिंग में मार्केट को जाना है, पहले मार्केट ने ऊपर की तरफ आए, लोगों को ट्रैप करे, ट्रैप करने के बाद में नीचे की तरफ स्ट्रक्चर को ब्रेक करता है, ये क्या है, ये आपका MSB हो गया। क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, जो लोग यहाँ पे बाय कर रहे थे BSL, ठीक है, बाय साइड लिक्विडिटी, इसको लिक्विडिटी को कलेक्ट करा, इंड्यूसमेंट। अब इसको BSL बोलो, IDM बोलो, इंड्यूसमेंट बोलो, या Liquidity sweep बोलो, या लिक्विडिटी हंट बोलो, जो भी आप इसको बोलना चाहो आप इसको बोल सकते हो। ओके, LQS, LQS का मतलब होता है Liquidity sweep. ओके, और यहाँ पे MSB हो गया आपका, लिक्विडिटी हंट हुई और MSB आपका हो गया। अब MSB होने के साथ में यहाँ पे जो भी आपका ऑर्डर ब्लॉक बनेगा, फेयर वैल्यू गैप बनेगा, यहाँ पे आप ट्रेड वगैरह कर सकते हो सर, सिंपल है, ठीक है। मार्केट जब BSL के लिक्विडिटी ऑन करेगा नीचे की तरफ जाएगा, SL के लिक्विडिटी ऑन करेगा मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। बट एक चीज याद रखना, ये 100% नहीं है, मार्केट हो सकता है दोनों के लिक्विडिटी हंट करे, कभी कभी दोनों के लिक्विडिटी को भी मार्केट हंट कर सकता है। किस तरह कर सकता है, अभी अपन चार्ट पे जो कुछ एग्जाम्पल वगैरह देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। तो चलिए चलते हैं अपन चार्ट पर। ओके, तो अभी आ गए अपन चार्ट के ऊपर। ये चार्ट है, ये यूरो USD 2 hours का चार्ट है। अगर आपको बैक टेस्ट करना है तो क्या करना है, नीचे डेट वगैरह दिख रही है, यहाँ पे क्या बैक टेस्ट वगैरह कर सकते हो। और बैक टेस्ट आपको करना ही है, जितना आप बैक टेस्ट करोगे उतना ज़्यादा सीखने को मिलेगा। अगर आप बैक टेस्ट वगैरह नहीं करोगे तो सर के ऊपर से सारी चीज़ें चली जाएंगी सर। ओके, तो बैक टेस्ट आपको करना ही है। यहाँ पे बात करते हैं BSL और SL के बारे में, बाय साइड लिक्विडिटी और sell side liquidity के बारे में। अपन यहाँ पे एक चीज़ भूल रहे हैं सर, क्या भूल रहे हैं अपन, क्या भूल रहे हैं, liquidity pool. Liquidity pool मैंने आपको नहीं बताया था, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे लिक्विडिटी पूल क्या है, देखो जैसे आपका स्ट्रक्चर यहाँ पे बना लेते हैं, एक स्ट्रक्चर ये आपका हो गया, एक मिनट, ये हो गया आपका MSB। क्या हो गया सर आपका, ये हो गया आपका MSB। क्या ये वैलिड है, क्या ये जो MSB हुआ है ये वैलिड है? इनवैलिड है, क्योंकि यहाँ पे लिक्विडिटी हंटर नहीं हुई है, ये आपकी लिक्विडिटी है। इसके नीचे क्या है सर, इंड्यूसमेंट बोल सकते हो। देखो मैं यहाँ पे IMD लिखता हूँ, मतलब यहाँ पे इंड्यूसमेंट लिखता हूँ, या BSL लिखता हूँ। BSL है यहाँ पे नहीं सर, यहाँ पे SSL है, सेल साइड लिक्विडिटी है ना, SSL sell side यहाँ पे लिक्विडिटी पड़ी हुई है। अब यहाँ पे लिक्विडिटी वगैरह मार्केट में, जैसे मैं आपको एग्जांपल देकर समझाता हूँ, देखो जैसे मार्केट नीचे की तरफ आता है, रेड रेड कहना बनी है। अब यहाँ पे लोग जो है ना ज्यादा कब ट्रेप होंगे, ज्यादा लोग कब ट्रेप होंगे सर, अगर यहाँ पे स्पाइक लगेगी, जैसे अगर मैं बताऊं यहाँ पे मान लो यहाँ पे स्पाइक लग जाती है, यहाँ पे स्पाइक लग गई, यहाँ पे स्पाइक लगी तब लोग ज्यादा ट्रेड होंगे, ट्रैप होंगे, या कैंडल क्लोज हो गए तब ज्यादा लोग ट्रैप होंगे। कब ट्रैप होंगे, जब कैंडल क्लोज होगी। जैसे ही कैंडल क्लोज होती है, जो ब्रेकआउट ट्रेडर होते हैं उनको लगता है कैंडल क्लोज हो गई, लोग सेलिंग वगैरह करते हैं। अगर यहाँ पे स्पाइक लगती है, लोग समझते हैं कि लिक्विडिटी वगैरह स्वीप हुई है, लिक्विडिटी हंट हुई है, इसलिए कैंडल का क्लोज होना ज्यादा जरूरी है। अगर स्पाइक लग जाती है तब भी अपना काम चल जाता है, बट अगर कैंडल क्लोज जाती है ज्यादा अच्छी बात है। यहाँ पे कैंडल क्लोज नहीं होती है, ठीक है, या मान लो कैंडल क्लोज जाती है, यहाँ पे कैंडल क्लोज हुई। अब जब कैंडल क्लोज हुई, लोगों ने यहाँ पे सेलिंग वगैरह करना स्टार्ट करा। जो रिटेल ट्रेडर है, जो बिगिनर ट्रेडर है, जो अपना ब्रेकआउट पर ट्रेड करते हैं, उन्होंने यहाँ पे सेलिंग वगैरह कर लिया। जो पेंडिंग ऑर्डर लगे हुए थे वो तो इंटर हो गए। जिन लोगों ने मार्केट को देखकर ट्रेड किया उनके ऑर्डर्स भी यहाँ पे लग चुके हैं। एक रेड कैंडल बनती है नीचे की तरफ, मार्केट प्रॉफिट में जाता है। अब प्रॉफिट में जा रहा, प्रॉफिट में जाने के बाद में एक बड़ी कैंडल वापस अंदर आ जाती है, इस तरह एक ग्रीन कैंडल वापस यहाँ पे अंदर की तरफ आ जाती है। लोग यहाँ पे क्या हुआ सर, लोगों के जो स्टॉप लॉस थे, जो अकाउंट पूरे खाली हो गए सर। तो यहाँ पे हुआ क्या है, ये liquidity pool है कि मार्केट के अंदर जो रिटेल ट्रेडर है उन्होंने यहाँ पे सेल करा और वही जो ऑर्डर्स थे उन मार्केट मेकर ने बाय कर लिया। रिटेल ट्रेडर ने यहाँ पे सेल करा और मार्केट मेकर ने यहाँ पे बाय कर लिया। ये है liquidity pool, समझ गए, सिंपल। ओके चलिए, तो अभी अपन आ जाते हैं चार्ट के ऊपर, मैं इसको हटा देता हूँ। चार्ट पे आ जाते हैं और अपन BSL और SSL के बारे में बात यहाँ पे कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे अपन चार्ट को थोड़ा सा पीछे कर देते हैं। तो यहाँ पे एग्जांपल वगैरह, अच्छा ये जो एग्जांपल है यहाँ पे अगर आप इसको एग्जांपल को ध्यान से देखोगे तो जो अपनी इंड्यूसमेंट वाली वीडियो थी उसके अंदर आपको मैंने बताया था एक पुल बैक के बारे में। ये अपने पुल बैक है, ये क्या है, ये माइनर इंड्यूसमेंट है, ये माइनर इंड्यूसमेंट पॉइंट है, ये अपना माइनर इंड्यूसमेंट पॉइंट है और ये अपना हाई का पॉइंट था। तो ये कौन सा पॉइंट है, इसको स्विंग पॉइंट भी बोल सकते हो, इसको मेजर इंड्यूसमेंट भी बोल सकते हो। अगर आपने इंड्यूसमेंट की वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी आप देख लेना। मैंने उसके अंदर आपको बताया था मार्केट यहाँ पे चल रहा था, मार्केट आपका चल रहा था सर यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे चल रहा था। और मैंने आपको बताया था कि जब मार्केट इसके लिक्विडिटी को हंट करेगा माइनर मूव आएगा। देखो यहाँ पे छोटी सी आपको दो रेड कैंडल दिख रही है, माइनर मूव। अगर आपको ये मूव बताऊं मैं आपको 50 मिनट 30 मिनट पे करके आपको दिख रहा होगा। देखो यहाँ पे ये देखो एक माइनर मूव आ रहा है, छोटा छोटा मूव आ रहा है। बट जब मार्केट मेजर इंड्यूसमेंट की लिक्विडिटी को कलेक्ट करेगा, मेजर इंड्यूसमेंट कौन सा है, हाई का पॉइंट, जो भी अपना हाईएस्ट पॉइंट है इसके ऊपर लिक्विडिटी है। एक मिनट, ये जो आपका हाईएस्ट पॉइंट है इसके ऊपर इंड्यूसमेंट है, लिक्विडिटी है। ओके, अब ये जब लिक्विडिटी हंट होगी तो क्या होगा, बड़ा मूव आएगा। तो देखो यहाँ पे क्या आया अपना, जब मार्केट यहाँ पे आया, देखो इसको मैं कर लेता हूँ, देखो मार्केट यहाँ पे आया, आने के बाद में कितना एक आपका मूव है, ये कम से कम भी 50 पिप से ज्यादा का मूव है। अगर यहाँ पे अगर अपन देखिए लिक्विडिटी हंट हुई, हंट होने के बाद में 85 पिप का मूव है, बहुत ज्यादा होते हैं इंटरडे के हिसाब से। ओके, तो यहाँ पे ये इतना बड़ा मूव क्यों आया, क्योंकि मार्केट ने मेजर इंड्यूसमेंट मेजर लिक्विडिटी को कलेक्ट किया है। अब ये जो लिक्विडिटी है सर या इंड्यूसमेंट है, ये क्या है, यहाँ पे लोग ने बाय किया है। अगर मैं आपको समझाऊं, देखो ये कैंडल को हटा देता हूँ, इसको मैं ले आता हूँ इधर। देखो इसके ऊपर मैं एक लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ। ये क्या है सर, ये अपना इंड्यूसमेंट पॉइंट है, ये अपना इंड्यूसमेंट पॉइंट है, इसके ऊपर लिक्विडिटी है। इसको कर देते हैं अपन आईडीएम इंड्यूसमेंट। अब ये कैंडल क्लोज हुई, अगर मैं इसको थोड़ा सा पीछे कर दूं, यहाँ पे देखो, ओके ये इधर ले आता हूँ मैं। देखो जब मार्केट एक लेवल पे आया, लिक्विडिटी एंड हुई, अगर आप यहाँ पे देखोगे सर यहाँ पे एक स्पाइक लगी, स्पाइक लगने का मतलब क्या है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो लोग है वो जिनकी लिक्विडिटी जो लोग पहले ट्रेड करा, जो इंपेशेंट ट्रेडर है जिसके अंदर पेशेंस नहीं होता, उन्होंने यहाँ पे ट्रेड कर दिया, मतलब सेलिंग के ऑर्डर्स लगा दिए, इन्होंने यहाँ पे कर दिया, सेल कर दिया। इस कैंडल को देख के लिक्विडिटी हंट हो गई है, हाई के ऊपर लिक्विडिटी हंट हो गई है, हंट होते ही उन कैंडल क्लोज होने का वेट करा, जैसे कैंडल क्लोज हुई उन्होंने यहाँ पे सेल कर दिया। क्या करा सर, यहाँ पे इन्होंने सेल कर दिया। अब सेल करने के बाद में नेक्स्ट कैंडल बनती है बाइंग की, स्टॉप लॉस हिट हो गया, स्टॉप लॉस हिट होने के बाद में कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज हो गई, लोगों ने यहाँ पे बाय कर दिया, ठीक है, लोगों ने यहाँ पे क्या कर दिया, बाय कर दिया। अब बाय करने के बाद में बायर्स भी ट्रैप हो गए, सेलर्स भी ट्रैप, मार्केट नीचे की तरफ चला गया।
तो एक स्ट्रक्चर के अंदर जरूरी नहीं है कि अगर मार्केट बाइंग में, सॉरी मार्केट अगर सेलिंग में जाएगा तो बाइंग की लिक्विडिटी को हंट करेगा, वो दोनों तरफ की लिक्विडिटी को भी हंट कर सकते हैं। ओके, आपको वेट करना है, जो भी आपका सेटअप है, चाहे आपका बाइंग का सेटअप है आप बाइंग में देखो, अगर सेलिंग का सेटअप है सेलिंग में देखो, ठीक है। ऐसा नहीं कि बाइंग का सेटअप था वहां पे सेल कर रहे हो, सेलिंग का सेटअप में बाय कर रहे हो, ऐसा मत करो। एक तरफ एक डायरेक्शन में बैठो। ओके, अगर आपको यहाँ पे सेल करना है, अगर आपको लग रहा है ये सेलिंग का ऑर्डर है तो यहाँ पे आपको सेल ही देखना है। ओके, सेलिंग के लिए वेट करना है कंफर्मेशन का। अगर यहाँ पे कंफर्मेशन क्या क्या देखनी है उसके ऊपर अपन बात करेंगे, बट लोअर टाइम फ्रेम पे क्या कंफर्मेशन देखनी है उसके बारे में मैं डिटेल में बात करिए MSS market structure shift वाली क्लास के अंदर या वीडियो के अंदर। अब यहाँ पे अगर अपन देखें सर तो यहाँ पे क्या हुआ, जब ये कैंडल क्लोज हुई, ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो, जब ये कैंडल क्लोज हुई लोगों ने यहाँ पे बाय करा। ओके, और जिन लोगों के अंदर जो लोग जॉब वगैरह करते हैं उन्होंने क्या करा, यहाँ पे ट्रेड लगा दी, डायरेक्ट पेंडिंग ऑर्डर लगा दिए। मैं इसको अगर इधर कर दूं तो लोगों ने यहाँ पे क्या करा, देखा कि यार ये जो लेवल है वो रजिस्टेंस लेवल है, अगर इसके ऊपर कैंडल क्लोज होगी तो मार्केट बाइंग में जा सकता है। तो कुछ लोग जॉब वगैरह करते हैं उन्होंने यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर लगा दिया। तो ये जो लिक्विडिटी है, ऊपर की लिक्विडिटी, इसको क्या बोलेंगे, बाय साइड लिक्विडिटी। बाइंग की लिक्विडिटी है, लोग बाय कर रहे हैं तो बाय साइड लिक्विडिटी। अगर लोग यहाँ पे सेल करते, लोग यहाँ पे इस लेवल के ब्रेकआउट पे सेल करेंगे तो ये sell side liquidity. तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ये है आपकी SSL sell side liquidity और ये है आपकी BSL buy side liquidity. Okay, ये जो इंड्यूसमेंट है अपन यहाँ पे इंड्यूसमेंट को हटा देते हैं और इसको मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे अपन कर देते हैं buy side liquidity, BSL buy side liquidity, और SL का मतलब sell side liquidity. ओके, अब देखते हैं यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे आया मार्केट, आने के बाद में एक स्पाइक मारी, लोगों ने यहाँ पे सेल करा, वापस कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज हो गई, लोगों ने यहाँ पे बाय करा, बाय करने के बाद में SL यहाँ पे लगे होंगे, यहाँ पे लगे होंगे SL, या यहाँ पे SL लगे हुए होंगे, ठीक है। अब SL लगे हुए, नीचे की तरफ मार्केट आया, SL को वेट करा और नीचे की तरफ, समझ गए। तो उसमें ट्रेड कैसे करें अपन, ये तो अपने को समझ में आ गया कि buy side liquidity sell side liquidity, ये हमको समझ में आ गया, ट्रेड कैसे करना है। ओके, ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखो यहाँ पे आपकी लिक्विडिटी है, इसके ऊपर लिक्विडिटी है, आपको पता होगा इसके ऊपर लिक्विडिटी, मैं इसको हटा देता हूं। देखो इसके ऊपर लिक्विडिटी बाय साइड लिक्विडिटी पड़ी हुई है, आपको वेट करना है कि ये जो लिक्विडिटी है कलेक्ट हो जाए। कलेक्ट होने के बाद में आपको एरिया भी देखना पड़ेगा, इसके ऊपर लिक्विडिटी ये तो आपको दिख रहा है। अब यहाँ पे आप देखो कि अगर ये एरिया ब्रेक होता है, ये जो एरिया, अगर ये एरिया ब्रेक होता है तो इसके ऊपर कौन कौन से एरिया जहां से मार्केट सेलिंग में जा सकता है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो एक डबल कैंडल स्ट्रेटेजी, ये क्या है, ये अपनी डबल कैंडल स्ट्रेटेजी, या इसको FVG fair value gap भी बोल सकते हैं। यहाँ पे पूरा ये फेयर वैल्यू गैप है, तो फेयर वैल्यू गैप के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी double candle strategy, double candle strategy की वीडियो आपने नहीं देखी है, मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड है, बहुत पावरफुल स्ट्रेटेजी भी बोल सकते हो उसको। तो ये जो स्ट्रेटेजी बहुत पावरफुल है, उसको आप देख लेना, आप बहुत ज्यादा एक्यूरेट हो जाओगे, आपको पता चलने लग जाएगा कि मार्केट कहां से मूव करेगा, तो वो वीडियो भी आप देख लेना। यहाँ पे क्या सर, डबल कैंडल स्ट्रेटेजी, ये एक एरिया है, क्या है सर, ये एक एरिया है, यहां से मार्केट नीचे की तरफ आपका जा सकता है। ओके, मतलब कहने का मतलब क्या है कि मार्केट यहाँ पे आए, लिक्विडिटी वगैरह बिल्डअप करे, लोग यहाँ पे बाय करें और इस एरिया से मार्केट नीचे की तरफ आपका जा सकता है। यहाँ पे मैं रेड कैंडल बनाता हूँ, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आपका जा सकता है। तो अपन ने एरिया निकाल लिया। तो जब भी आप बाय सेल साइड की लिक्विडिटी या बाय साइड की लिक्विडिटी देखते हो, उसके बाद में लेवल देखो कि मार्केट कहाँ से जा सकता है, मतलब लिक्विडिटी वगैरह हंट करने के बाद में कहां से मार्केट गिरेगा या अपसाइड की तरफ पुश करेगा। देखते हैं यहाँ पे देखो BSL buy side liquidity पड़ी हुई है, ये लिक्विडिटी भी हंट हो जाएगी, एरिया भी टेस्ट हो जाएगा, अपन सेल कर सकते हैं। तो अपन सेलिंग के ऑर्डर्स लगाएंगे सर इधर, इधर अपन यहाँ पे सेलिंग वगैरह करेंगे, स्टॉप लॉस वगैरह जो भी आपका 20 पिप का स्टॉप लॉस है, टीपी है वो, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं अपन, यहाँ तक अपन टीपी लगा देते हैं। चलो देखो यहाँ पे आया मार्केट, आने के बाद में परफेक्ट टेस्ट नहीं हुआ है। परफेक्ट टेस्ट क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मैंने बीच के एरिया को मार्क करा, ये पूरी डबल कैंडल स्ट्रेटेजी एरिया है, ये पूरा डबल कैंडल स्ट्रेटेजी एरिया है, मैंने मार्क करना भी आपको सिखाया, उस वीडियो के अंदर आप देख लेना। तो यहाँ पे मार्केट अपना एरिया सर ये है, यहाँ पे मार्केट ने परफेक्ट टेस्ट नहीं करा है, बट यहाँ पे अगर अपन देखें थोड़ा सा रह गया, कितने पिप रह गया मैं एरिया बताता हूँ आपको, कितने पिप है सर, 2 पिप रह गया। ओके, बट मैं आपको एक ट्रेड करने का तरीका बता रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे 6.9 वाला यूज करते हो, अगर 6.9 पिप पहले चोच करता, चोच वैलिड होता है, उसके बारे में भी मैंने SMC के अंदर बताया, तो SMC series भी आप देख लेना। मेरे चैनल के ऊपर इतनी नॉलेज है, अगर आप उसको यूज कर लेते हो आपको कोई कोर्स परचेस करने की जरूरत नहीं है, मेरे कोर्स को परचेस करने की भी जरूरत नहीं है, आप प्रॉफिटेबल बन जाओगे। बट उसको यूज करो और कंसिस्टेंसी, ऐसा नहीं एक दिन यूज करा, 2 दिन यूज करा फिर छोड़ दिया, एक दिन लॉस हुआ, हो सकता है एक दिन लॉस हो, 10 दिन प्रॉफिट भी हो सकता है। ओके सर, इसलिए कभी भी एक बार आप ट्रेड करते हो, कोई कॉन्सेप्ट कोई स्ट्रेटेजी सीखते हो, एक बार लॉस होता है, 2 बार लॉस होता है, आप उसको छोड़ देते हो, ठीक है। लोग सक्सेसफुल नहीं है, इसके पीछे कारण ये है कि किसी भी चीज के अंदर वो एक बार उसको एक ही बार यूज करते हो, उसके बाद छोड़ देते हो। ओके, देखो मेरा भी मेंटरशिप प्रोग्राम है, अगर आप ट्रेडिंग को लेकर सीरियस हो, सीखना चाहते हो, आप मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। आप ज्वाइन होना चाहते हो, हो सकते हो, कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ, पहले यूट्यूब वाली वीडियोस देखो, उससे सीखो, सीखने के बाद में अप्लाई करो, अगर काम करती चीजें प्रॉफिटेबल बन जाते हो तो आप, अगर आपको लगता है कि मैं अभी आप सोच रहे होगे कि यार हम प्रॉफिटेबल बन जाएंगे फिर कोर्स क्यों परचेस करेंगे, अगर आपके दिल में सीखने को लेकर है कि मुझे सीखना है यार और ट्रेडिंग को सीखना है, तो आप करियर लेकर चल रहे हो, ट्रेडिंग को ऐसे करियर लेकर चल रहे हो, तो आप कोर्स को परचेस कर सकते हो। कोर्स परचेस करने के लिए सिंपली जो आपको नंबर शो हो रहा है स्क्रीन पर, इस पर कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, डायरेक्ट आप मुझसे बात भी कर सकते हो सर, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो सर यहाँ पे क्या हुआ सर, अपना एरिया पे मार्केट परफेक्ट टैप नहीं हुआ, बट 6.9 के अंदर ट्रेड वगैरह लोअर टाइम फ्रेम में चोच देकर ट्रेड कर सकते हो स्मार्ट मनी के अंदर। ICT के अंदर अभी बताया मैंने नहीं है। अब यहाँ पे अपने ट्रेड कर लिया, 20 पिप का स्टॉप लॉस हो गया। अब अपने टारगेट किसको करोगे, बाय साइड लिक्विडिटी हंट हो गई, अब मार्केट मूव करेगा सेल साइड लिक्विडिटी की तरफ। मार्केट अगर बाय साइड की लिक्विडिटी को हंट करा तो वो सेल साइड की लिक्विडिटी हंट करेगा, फिर मार्केट अपसाइड की तरफ जाएगा, जो भी उसकी डायरेक्शन होगी वो कंटिन्यू करेगा, ठीक है। दोनों की लिक्विडिटी को हंट करने के बाद में मार्केट के अंदर बायर्स ज्यादा है, सेलर्स ज्यादा है, उसके हिसाब से मार्केट जो होगा वो रिएक्ट करेगा। देखते हैं अब यहाँ पे देखो, ओके, मार्केट नीचे की तरफ आया, सेल साइड लिक्विडिटी। अब यहाँ पे देखो, अब जब मार्केट नीचे की तरफ आया, नीचे की तरफ जो लोगों ने सेल करा था उन्होंने स्टॉप लॉस इसके ऊपर लगाया, कैंडल क्लोज करी, जैसे करो कैंडल क्लोज हुई, यहाँ पे स्टॉप लॉस, यहाँ पे स्टॉप लॉस, यहाँ पे स्टॉप लॉस, उनके स्टॉप लॉस इस कैंडल ने हंट कर लिए, ठीक है। छोटे मोटे स्टॉप लॉस इस कैंडल ने हंट कर लिए। अब यहाँ पे समझ रहे हो आप चीज को कि जब भी मार्केट के अंदर ऑर्डर्स लग रहे हैं उसके बाद में मार्केट मैनिपुलेट हो रहा है। अगर आप यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक बनाते, जैसे मान लो इस ऑर्डर ब्लॉक पे आप बाय करते, एसएल हिट हो गया आपके। क्यों एसएल हिट हुआ? क्योंकि मार्केट बाय साइड की लिक्विडिटी को कलेक्ट करके नीचे की तरफ आ रहा है सर। समझ में आ रहा है ना आपको? चलिए कुछ और एग्जांपल देखते हैं अपन यहाँ पे। इस एग्जांपल को देखो, यहाँ पे तो मैंने इंड्यूसमेंट वाली जो क्लास थी उसके अंदर आपको मैंने पहले ही प्रेडिक्शन बता दी थी कि मार्केट इसकी लिक्विडिटी को हंट करता है तो बहुत बड़ा मूव आपको देखने को मिल सकता है। ओके, अब देखते हैं और एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे। अच्छा ये वाला एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे अगर अपन देखें तो ये एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे देखो सर ये क्या है, ये आपका माइनर इंड्यूसमेंट पॉइंट है, ये आपका माइनर इंड्यूसमेंट पॉइंट है।
ठीक है। और मेजर की बात करें तो ये जो हाईएस्ट पॉइंट है ये आपका मेजर पॉइंट है। क्या है सर? ये आपका मेजर इंड्यूसमेंट पॉइंट है। अगर अपन यहाँ पे देखें इसकी लिक्विडिटी हंट हुई और यहाँ पे मार्केट ने मेजर इंड्यूसमेंट की लिक्विडिटी को भी हंट कर लिया, दोनों की लिक्विडिटी को हंट करा, मतलब मार्केट के अंदर बड़ा मूव आने वाला है। ट्रेड कैसे करें? यहाँ पे सर क्या है अपनी, ये भी अपनी बाय साइड लिक्विडिटी है, BSL buy side liquidity, ठीक है। और यहाँ पे भी क्या है सर, यहाँ पे भी अपनी sell side liquidity, okay sorry, अरे यहाँ पे भी बाय साइड लिक्विडिटी है ना, बाइंग की तरफ BSL buy side liquidity, okay. अब नीचे की तरफ जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे लोगों ने ये बना दिया आपका सपोर्ट, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, तो ये क्या है सर, sell side liquidity. नीचे की तरफ सेल साइड, जहां पे लोग सेल करते हैं सेल साइड लिक्विडिटी, जहां पे लोग बाय करते हैं बाय साइड लिक्विडिटी, ओके। जो ऑर्डर ब्लॉक होते हैं, जैसे ये जो ऑर्डर ब्लॉक है ये सेलिंग का ऑर्डर ब्लॉक है, इसके ऊपर क्या है सर, इसके ऊपर लिक्विडिटी, सेल साइड लिक्विडिटी, क्योंकि लोग यहाँ पे सेल कर रहे हैं तो एसएल ऊपर की तरफ लगे हुए हैं तो बाय भी कर रहे हैं। देखो यार आपको डिटेल में समझाता हूँ, मैं इस लाइन को हटा देता हूँ। देखो जैसे ये ऑर्डर ब्लॉक बना या पीओई बनी, हाई टाइप फ्रेम पीओई या ऑर्डर ब्लॉक बोल दो, यहाँ पे आप ट्रेड कर रहे हो। अब यहाँ पे सेल कर रहे हो तो यहाँ पे सेल करोगे स्टॉप लॉस कहाँ पे होंगे, यहाँ पे होंगे, ठीक है। और लोग ब्रेकआउट का वेट कर रहे हैं, इसके ब्रेकआउट का भी वेट कर रहे हैं, तो लोग बाय भी कर रहे हैं, तो सेलिंग और बाइंग दोनों की भी लिक्विडिटी होती है, ऐसा भी बोल सकते हो। बट यहाँ पे अगर अपन देखें तो एक मेन लिक्विडिटी को पकड़े तो इसके ऊपर लिक्विडिटी है, जो लोग बाय करेंगे तो बाय साइड लिक्विडिटी इसको अपन बोल सकते हैं। अब ट्रेड कैसे करना है, क्या बताया मैंने आपको, ट्रेड कब करना है, जब भी मार्केट एक एरिया को ब्रेक करता है, इस लिक्विडिटी को कलेक्ट करता है, इस लिक्विडिटी को कलेक्ट करा, इस लिक्विडिटी को कलेक्ट करा, आपको एरिया देखना है सेलिंग का, ओके, कि मार्केट लिक्विडिटी को हंट करने के बाद में कहां से मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है। अगर अपन यहाँ पे देखें ये लिक्विडिटी, मेजर पॉइंट कौन सा है, मेजर इंड्यूसमेंट कौन सा है, ये वाला इंड्यूसमेंट, ठीक है। अब आप ये सोच रहे होगे सर यहाँ पे ये लिक्विडिटी एंड हुई तो यहाँ से भी तो मार्केट सेलिंग में जा सकता था, बट नहीं, ये आपका मेजर पॉइंट है ना सर, ये आपका मेजर पॉइंट है, इसकी लिक्विडिटी हंट करी। अब अपने को सेलिंग देखनी है सर, यहाँ पे ये आपका एक सेलिंग का एरिया ऑर्डर ब्लॉक बना, तो यहाँ से आप सेल करोगे, क्योंकि ये दोनों बाई साइड लिक्विडिटी एंड हुई, मार्केट सेलिंग के एरिया में सेल करेंगे यहाँ पे। अब सेल करने के बाद में यहाँ पे आपने सेल करा, अब टीपी कहां तक लगा सकते हो, मार्केट ने अगर बाई साइड की लिक्विड को हंट करा, मार्केट कहां तक जाएगा, सेल साइड लिक्विडिटी पे, यहां से लेके यहां तक भी आप टीपी लगा सकते हैं, ये आपका 100 पिप का टीपी हो गया, ठीक है। जितने भी लॉस होंगे एक बार में कवर हो गए, बट आपको स्ट्रक्चर को रीड करना आना चाहिए कि मार्केट जब लिक्विडिटी को हंट करेगा तो कहां कहां से मार्केट आपका पुश कर सकता है। ये आपको वीडियो किसी भी दूसरे चैनल के ऊपर आपको देखने को नहीं मिलेगी इतनी डिटेल में। लोग आपको यही बताएंगे कि buy side liquidity, sell side की लिक्विडिटी को हंट हुआ, ट्रेड वगैरह करो, बट ट्रेड कैसे करना ये कोई नहीं बताएगा। मैंने आपको बताया है कि यहाँ पे जब लिक्विडिटी हंट होती है आपको दूसरा एरिया फाइंड करना है कि मार्केट कहाँ से गिरेगा। जैसे ये लिक्विडिटी हुई, यहाँ से मार्केट गिर सकता है, यहाँ पे अपन ट्रेड कर सकते हैं, कंफर्मेशन, क्योंकि लोग यहाँ पे ट्रैप हो चुके हैं, यहाँ पे लोग ट्रैप हुए, यहाँ पे लोग ट्रैप हुए, अपन यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, ओके। और देखते हैं एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल बताऊं, वीडियो मेरी बड़ी हो जाती है बट जितनी भी मैं आपको लर्निंग दे सकता हूँ एक वीडियो के अंदर मैं पूरी कवर करने का ट्राई करता हूँ। अब देखो यहाँ पे ये सेल साइड लिक्विडिटी कलेक्ट हो गई। अब यहाँ पे इसको ध्यान से अगर आप देखोगे ना सर, देखो एक कैंडल क्लोज हुई, ये जो कैंडल है क्लोज हुई, लोगों ने यहाँ पे सेल करा, सेल करने के बाद में इस कैंडल के ऊपर स्टॉप लगा, स्टॉप लॉस हंट हो गए, ठीक है। हंट होने के बाद में मार्केट नीचे की तरफ, ये आपकी sell side liquidity, buy side liquidity दोनों हंट हो गई, ठीक है। कैंडल जब अंदर आई लोगों ने बाय भी करा, कैंडल नीचे गई लोगों ने सेल करा, दोनों को बाहर कर दिया। अब बाहर करने के बाद में अगर अपन यहाँ पे देखें, ये देखो, ये आपका स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ, इसके ऊपर इंड्यूसमेंट, इंड्यूसमेंट कलेक्ट हो गया, ये आपकी बाई साइड लिक्विडिटी। ये क्या है सर, लोगों ने यहाँ पे बाइंग वगैरह की, BSL buy side liquidity. अब ये लिक्विडिटी वगैरह हंट हो गया, इंड्यूसमेंट कलेक्ट हुआ, कलेक्ट होने के बाद में कहां से मार्केट गिरेगा? अगर यहाँ पे अगर अपन देखें सेलिंग का, तो ये रहा सेलिंग का आपका ऑर्डर ब्लॉक, ये लिक्विडिटी बंद हो जाएगी, यहाँ पे टैप हो गया, यहाँ पे अपन सेल कर सकते हैं। अब सेल करेंगे कहां तक करेंगे, एरिया बने तो लोग यहाँ पे भी सेलिंग करेंगे तो यहाँ तक भी टीपी लगा सकते हो, और मेन जो पॉइंट है वो नीचे वाला, ये आपका क्या है, मेजर इंड्यूसमेंट पॉइंट, तो यहाँ तक भी आप टीपी लगा सकते हो। I hope आपको BSL और SL पे ट्रेड करना आ गया होगा। ट्रेड कैसे करना है, कहां तक टीपी, कहां तक का रिवॉर्ड लगाना है, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है इस वीडियो के अंदर। नेक्स्ट वीडियो के अंदर और लिक्विडिटी के बारे में बात करेंगे, आप देख रहे हो तब तक हो सकता है नेक्स्ट वीडियो आ गई हो तो चैनल को चेकआउट एक बार कर लेना। मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हो तो स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा है, इस पर कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, या डायरेक्ट आप मुझसे बात भी कर सकते हो। तो मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई वीडियो के साथ में। जो भी डाउट, जो भी क्वेश्चन आपके कमेंट कर दो, मैं क्लियर कराने का ट्राई करूंगा। इसके अलावा वो मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई वीडियो के साथ में। Okay, thank you so much, bye bye, take care.